सो यहाँ पे हम तीन बातों पे चर्चा करने वाले हैं। यूपी TGT PGT भर्ती प्रक्रिया आपको पता होगा दोस्तों, जिसमें आपको TGT का भी रिजल्ट नहीं आया है और PGT में जो बाकी बचे हुए विषय हैं उसका भी रिजल्ट आने वाला है। कट ऑफ कितना जाएगा और 31 October तक भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी, इसको लेकर के क्या न्यूज़ निकल के आया है, ठीक है। कट ऑफ को लेकर के बहुत काफ़ी असमंजस है लोगों में, बहुत काफ़ी लोग ये कि हाई जाएगा, ये जाएगा, जो जो भी बातें हैं। तो देखिए इसमें भी सच्चाई है कि कट ऑफ आपका हाई जाएगा। यहाँ पे TGT में ज़्यादा सीट है और PGT में कम है, देख सकते हैं। और PGT मतलब समझ जाइए पीएचडी जो किया है, है? तो इसमें आ, पेपर अगर टफ भी आता है तो इतने लोग तैयारी करते हैं, इतने मंझे हुए लोग होते हैं, ट्रेंड होते हैं कि इसमें लगभग लगभग सभी लोग क्रैक कर लेते हैं। तो कट ऑफ तो हाई जाना इसमें तय है, समझिए, ठीक है। TGT में आप कहिएगा कि चलिए इसमें बारह हज़ार है तो थोड़ा कम जाएगा, ठीक है, कम जाएगा। और 31 October को लेकर के क्या खबर, ये भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ध्यान से देखिएगा। कम जाएगा, इसमें कम जाएगा थोड़ा, लेकिन फिर भी इसमें देखिए तो ग्रेजुएट कर लिए हैं तो अप्लाई कर दिया, ठीक है। इसमें तो पीएचडी चाहिए ना, तो इसमें तो ग्रेजुएट किए हैं फिर भी अप्लाई कर दिए, तो ये इसमें इसके वजह से कम जाएगा, लेकिन फिर भी तैयारी उतना भी देखिए अंतर नहीं पड़ेगा। अब लोग बोल रहे हैं 110 120 सवाल, तो इतना ज़्यादा भी नहीं जाएगा, इससे कम ही रहेगा, इतना नहीं जाएगा। 10 अंतर है, 10 का अंतर समझ जाइए, 90 85 90 तक है ना, 85 तक। और जनरल की बात मैं बात कर रहा हूँ। और अब चलिए बात करते हैं कि ये जो बातें हो रही है कि 31 October तक करा लिया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में PGT, तो ये अशासकीय मतलब क्या होता है? अशासकीय मतलब जो सरकारी नहीं है, प्राइवेट मैनेजमेंट और प्रबंधक के हाथ में होता है दोस्तों। और 5 October से शुरू होने जा रहा है साक्षात्कार interview. तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर 31 October से पहले भर्ती पूरी करने, यही बात मैं बता रहा था, 31 October से पहले भर्ती पूरी करने के लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड ने एक दिन में रिकॉर्ड अभ्यर्थियों को बुलाने की तैयारी की है। एक interview बोर्ड को प्रतिदिन 100 अभ्यर्थियों का साक्षात्कार करने का जिम्मेदारी दी जा रही है। वर्तमान में 5 सदस्य होने के कारण 5 बोर्ड गठित होगा, लिहाजा एक दिन में 500 अभ्यर्थियों के साक्षात्कार होंगे, जबकि इससे पहले एक दिन में एक बोर्ड औसतन 40 से 50 और अधिकतम 60 अभ्यर्थियों का साक्षात्कार लेते रहा है। ऐसे में साक्षात्कार की गुणवत्ता को लेकर के बातें हो रही थी। तो यहाँ पे आपका 5 October से आपका जो है वो interview स्टार्ट हो जाएगा, 31 October तक भर्ती प्रक्रिया को पूरी करने के लिए। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यही बातें हैं। और आपका TGT का जो है वो भी रिजल्ट एक हफ्ते में अनाउंस कर दिया जाएगा। PGT का बहुत ही जल्द आने वाला है। देखिए और जितना जल्दी हो सके वेबसाइट पे तो हम लोग जा रहे हैं लगातार, वहाँ पे जा कर के देख रहे हैं।